Hello traders, welcome to Trendline Stocks. 9 सितंबर 2020 को एक और बड़ी खबर आपके सामने रखने जा रहा हूं IRCTC के बारे में। देखिए, इंडियन रेलवेज की एक सब्सिडरी कंपनी जो है लिस्टेड स्टॉक मार्केट पे, जिसका काम है इंडियन रेलवेज के अंदर कैटरिंग सर्विसेज प्रोवाइड कराना, टिकटिंग प्रोवाइड कराना, पैकेज ड्रिंकिंग वाटर प्रोवाइड कराना, ये सारा का सारा हॉस्पिटैलिटी से जुड़ा हुआ जो बिजनेस है ये सारा IRCTC ही देखती है और 87.4% यहां पर हिस्सेदारी रखती है सरकार, यानी कि सरकार के पास सबसे ज्यादा हिस्सेदारी है, प्रमोटर्स जो है सरकार है इसके। और अब सरकार इसके अंदर से अपना हिस्सा बेचने जा रही है, यानी कि डिसइन्वेस्टमेंट का जो प्लान चल रहा है 2.1 ट्रिलियन रुपीस का भारत सरकार का, उसके तहत और सेबी के नॉर्म्स के अकॉर्डिंग प्रमोटर्स को अपनी एक तय सीमा में अपना जो हिस्सेदारी है उसको 75% तक लाना होता है, रिड्यूस करना होता है। उस नॉर्म्स के अकॉर्डिंग भी यहां पर स्टेक सेल हो रही है। स्टेक सेल होने की देखिए खबर बहुत पुरानी है, आज की नहीं है, लेकिन अब 10 सितंबर नजदीक आ रही है, जो वो डेट है, जो डेट देखिए दी गई थी मर्चेंट बैंकर्स को बिडिंग के लिए, वो डेट भी नजदीक आ रही है, इसलिए आज यहां पर भारी गिरावट देखी जा रही है IRCTC के स्टॉक में। 4% तक की गिरावट आज देखी गई इस हैवी टिकट साइज प्राइस के अंदर। तो देखिए ये वो बेसिकली वजह है जिसकी वजह से आज IRCTC ने एक नीचे का रुख दिखाया है। कंप्लीट डिटेल आपको दिखाने जा रहा हूं एक आर्टिकल के थ्रू, जिससे सारी की सारी डिटेल आपको क्लियर हो जाएंगी और ये भी पता चलेगा कि क्या अब आपको इस प्राइस पर इस स्टॉक के अंदर निवेश करना चाहिए या यहां से एग्जिट ले लेना चाहिए या फिर अपनी पोजीशंस को होल्ड करना चाहिए। तो सारी डिटेल्स आपको दे रहा हूं जानकारी इस आर्टिकल के अंदर। तो चलिए दिखाता हूं वो आर्टिकल आपको। तो देखिए ये आर्टिकल है इकोनॉमिक टाइम्स का, द इकोनॉमिक टाइम्स का ये आर्टिकल आज 9 सितंबर 2020 सुबह 9 बजे से पहले का, जिसके अंदर ये लिख रहे हैं कि government to sell 15 to 20% stake in IRCTC via OFS। देखिए पहले जो जानकारी आई थी, जो पहले हमने वीडियोस में भी बताया था और हमने काफी सारे बिजनेस चैनल्स पर भी देखा था, तब वहां पर 10% स्टेक सेल की जानकारी दी जा रही थी। हालांकि कोई कंफर्मेशन नहीं थी तब, अभी भी कंफर्मेशन नहीं है, लेकिन हाँ 15 से 20% का स्टेक सेल हो सकता है, ऐसी अभी ताजा जानकारी निकल के आ रही है। तो देखिए आगे लेके चलता हूं। तो government plans to sell about 15 to 20% stake in Indian Railway Catering and Tourism Corporation via offer for sale and would like to complete the transaction in minimum number of tranches. Minimum number of tranches के अंदर इस OFS को यानी कि ऑफर फॉर सेल को कंप्लीट करने की यहां पर मंशा जताई जा रही है IRCTC के द्वारा, जिसके अंदर 15 से 20% स्टेक सेल होगा।
Last month the Department of Investment and Public Asset Management DIPAM, यही वो डिपार्टमेंट है जो पीएसयू सेक्टर्स के लिए मर्चेंट बैंकर्स को वो बिडिंग करने के लिए रिक्वेस्ट ऑफ प्रपोजल भेजता है, had invited bids from merchant bankers by September 10th for managing the sale in IRCTC. सितंबर 10 तक यहां पर मंगाई गई थी। देखिए अभी हाल ही में इसमें ताजा जानकारी भी मिल रही है इस आर्टिकल में कि एनएससी पर 2.31% की गिरावट के साथ IRCTC कामकाज कर रहा है। However, it did not disclose the quantum of stake on offer in the request for proposal. इन्होंने क्वांटम जो है स्टेक कितना होगा वो अभी यहां पर डिस्क्लोज नहीं किया है रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल के अंदर। Following this, a pre-bid meeting was held on September 4th with potential bidders. 4 सितंबर को ऑलरेडी एक मीटिंग कर ली गई है जो भी पोटेंशियल बिडर्स रहेंगे उनके साथ में। डीआईपीएम जो पूरा जिम्मेदार होगा इस बेसिकली पूरे ओएफएस का, has now posted its response to the queries raised by potential bidders on its website. DIPM की वेबसाइट के ऊपर इन्होंने क्वेरीज को, जो पोटेंशियल बिडर्स की क्वेरीज थी, क्वेश्चंस थे, उनका जवाब देने का, उनका रिस्पॉन्स देने का अभी कामकाज शुरू किया है। To a query on intended stake dilution percentage, DIPM said the indicative percentage is 15 to 20%. The exact details will be shared with the select merchant bankers. देखिए जैसे मैंने आपको बताया कि वेबसाइट के ऊपर इन्होंने क्वेरीज के सॉल्यूशन के लिए आंसर देने शुरू किए, तो ऐसी एक क्वेरी थी जिसमें पूछा गया था कि कितना परसेंटेज यहां पर डाइल्यूशन करने जा रही है IRCTC. इसमें इन्होंने बताया कि इंडिकेटिव परसेंटेज जो है, मतलब यहां पर संभावना 15 से 20% की है, लेकिन एग्जैक्ट डिटेल्स कुछ सेलेक्टेड मर्चेंट बैंकर्स के साथ ही शेयर की जाएगी। The government currently holds 87.4% stake in IRCTC. To meet SEBI's public holding norms, it has to lower its stake in the company by 75%, जैसे मैंने ऑलरेडी इस वीडियो के स्टार्टिंग में आपको बताया। Shares of IRCTC on Tuesday closed 2.57% lower at 1378 on the Bombay Stock Exchange. BSE के ऊपर कल यानी ट्यूसडे के दिन ढाई परसेंट से ज्यादा की गिरावट के साथ में यहां पर क्लोजिंग दिखाई दी IRCTC ने तेरह सौ अठहत्तर रुपए के आसपास, और आज भी वो गिरावट जारी है। रीजन यही है ओएफएस का, और यहां पर ये स्टॉक और भी ज्यादा कमजोर होता हुआ दिखाई दे सकता है। सारी डिटेल्स चार्ट्स के ऊपर लेके चलूंगा, फिलहाल आगे इस आर्टिकल में चलते हैं। Asked if payment would be made by the government to merchant banker after completion of every single tranche और cumulatively after the completion of entire transaction, DIPM said Government of India would not like to have an OFS overhang and hence would like to complete the transaction in minimum number of tranches as advised by the merchant bankers based on market conditions. Market conditions अभी बहुत अनसर्टेन है कोविड के चलते, जिसकी वजह से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इस ओएफएस को ओवरहैंग नहीं देखना चाहती है और मिनिमम नंबर ऑफ ट्रांचेस के अंदर इसको कंप्लीट करना चाहती है। यहां पर डीआईपीएम ने इसका ये जवाब दिया है। तो देखिए मर्चेंट बैंकर्स को पेमेंट को लेके थोड़ा सा कंफ्यूजन है, जिसका ये जवाब इन्होंने दिया है। उसके बाद में दिखाता हूं IRCTC the only entity authorised to Indian Railways to provide catering services to railways, online railway ticketing and packaged drinking water at railway stations and trains in India was listed on a stock exchange in October 2019. हाल ही में मैंने जो IRCTC के ऊपर वीडियो डाली थी उसके अंदर भी ये सारी इंफॉर्मेशन आपको बताई थी किस डेट के अंदर IRCTC लिस्ट हुआ था अक्टूबर मंथ में 2019 में, और तब से लेके अब तक हमने किस टाइप के मूव्स देखे हैं। The company has raised 645 crore through IPO. इस आईपीओ के थ्रू साढ़े छह सौ करोड़ रुपए के आसपास जुटाए गए थे। IRCTC OFS would help the government inch forward towards meeting the rupees 2.1 lakh crore disinvestment target for the ongoing fiscal. इस फिस्कल ईयर का 2.1 ट्रिलियन रुपीस का टारगेट है डिसइन्वेस्टमेंट का, जिसकी तरफ एक इंच और बढ़ जाएंगे इस ओएफएस के सेल्स के साथ में भारत सरकार। Of this 1.20 lakh crore is to come from disinvestment of public sector undertakings and 90,000 crore from stake sale in financial institutions. इन 2.10 लाख करोड़ में से 1.2 लाख करोड़ आएगा पब्लिक सेक्टर्स की पीएसयू अंडरटेकिंग जो कंपनीज है उनको सेल ऑफ करके, उनके स्टेक को सेल ऑफ करके और नब्बे हजार करोड़ रुपए जुटाए जाएंगे जो पब्लिक सेक्टर के फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस है, जैसे पावर सेक्टर के अंदर है, जैसे, आ, रेलवे सेक्टर के अंदर है, वहां से नब्बे हजार करोड़ रुपए जुटाए जाएंगे। ये पूरा प्लानिंग है इस फिस्कल ईयर का और ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है ऐसे पैंडेमिक क्राइसिस में जब हमारी जीडीपी श्रिंक हो चुकी है 24 माइनस ट्वेंटी फोर परसेंट तक पहुंच चुकी है। ये सारी डिटेल्स देखिए IRCTC के बारे में यहां पर दी हुई है। एक और इंपॉर्टेंट चीज आपको बताना चाहता हूं, एक आईपीओ लेके आ रही है भारत सरकार, इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग जिसको कहा जाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए जानना, जो लोग खासकर रेलवे शेयरों के अंदर बहुत ज्यादा रुझान रखते हैं, कंजर्वेटिव हमारे इन्वेस्टर्स हैं उनके लिए। और उस कंपनी का नाम है Indian railway finance corporation limited, यानी कि आईआरएफसी। अभी तक आपने नाम नहीं सुना होगा क्योंकि अभी तक इसका आईपीओ नहीं आया है, लेकिन सरकार ने देखिए इसका रेड हियरिंग प्रोस्पेक्टस डीआरएचपी भी सेबी के साथ में शेयर कर लिया है, सेबी को सबमिट कर दिया है। इसका मतलब यह है कि यहां पर इसका आईपीओ भी आपको बहुत जल्द आता हुआ दिख जाएगा। ऐसा समझा जा रहा है कि जनवरी के अंदर ये आईपीओ आ जाएगा और 140 करोड़ इक्विटी शेयर्स का ये आईपीओ होने जा रहा है। तो इसके लिए भी आप तैयार रखिएगा। ये इंफॉर्मेशन बहुत इंपॉर्टेंट है इस वीडियो के अंदर कि जनवरी के अंदर एक और कंपनी रेलवे की जिसका आईपीओ ला रही है भारत सरकार। The union cabinet had in April 2017 approved listing of 5 railway companies. 2017 के अंदर ही भारत सरकार ने, यूनियन कैबिनेट ने अप्रूव कर दी थी 5 रेलवे कंपनीज को लिस्ट कराने के लिए, जिनमें से देखिए कौन-कौन सी है, इरकॉन इंटरनेशनल लिमिटेड, जी हां, rights limited, RVNL railway Vikas Nigam limited and IRCTC, जिसमें से चार ये कंपनीज ऑलरेडी लिस्ट करा दी गई हैं सरकार के द्वारा और अब पांचवी कंपनी का नंबर है जिसका नाम है IRFC is likely to be put on block this fiscal year. तो ये देखिए सारी डिटेल थी जो मैंने आपके साथ में शेयर करी है IRCTC के ओएफएस के बारे में। हाल ही की कंडीशन आपको दिखाना चाहूंगा क्या चल रही है, इस बार इसको रिफ्रेश कर लेता हूं। तो देखिए दो बजकर पैंतालीस मिनट तक की डिटेल्स आ रही है, तेरह सौ सैंतालीस रुपए के ऊपर ट्रेड हो रहा है, लगभग ढाई परसेंट की यहां गिरावट देखी गई है। उन्नीस सौ चौरानवे रुपए का 52 वीक हाई 25 फरवरी 2020 को इसने लगाया था, 625 रुपए का 14 अक्टूबर 2019 का इसका लो दिखा रहा है। सिक्योरिटी वर्सेस डिलीवरी पोजीशंस देखिए, 15 लाख से ज्यादा शेयरों के अंदर क्वांटिटी ट्रेड है, 4 लाख से ज्यादा शेयरों के अंदर डिलीवरी क्वांटिटी उठाई जा रही है और 29% अप्रॉक्सीमेटली परसेंटेज ऑफ डिलीवरी यहां से निकल के आ रही है इस स्टॉक के अंदर। आपको दिखाता हूं इसका चार्ट। यहां देखिए ये है वनडे की सेटिंग में इंट्राडे चार्ट्स मैंने लगाए हैं और ये आज इसने बनाई है ये कैंडल की फॉर्मेशन। मार्केट क्लोज होने वाले हैं, मात्र पौना घंटा रह गया है यहाँ पे और अभी जो कंडीशन इसकी चल रही है, इसने लो आज लगाया है तेरह सौ बीस रुपए तक का, अभी तेरह सौ सैंतालीस रुपए के ऊपर ये ट्रेड होता हुआ नजर आ रहा है। आपको मैं एक चीज बताना चाहूंगा, देखिए जब भी ओएफएस आता है किसी भी पीएसयू सेक्टर कंपनी का, ओएफएस के बाद में उसके एग्जीक्यूशन के बाद में स्टॉक प्राइस बहुत जल्दी रीगेन नहीं करता अपने पुराने लेवल्स को। हमने एचएएल के अंदर भी यही देखा, हम आगे अभी बीडीएल के अंदर भी यही देखेंगे और अभी IRCTC का प्रोसेस शुरू होने वाला है उसके अंदर भी यही देखने को मिलेगा। तो बहुत क्लियर कट राय है, जो लोग शॉर्ट टर्म के लिए इसके अंदर इन्वेस्ट करके बैठे हैं वो तो यहां से एग्जिट ले सकते हैं जल्दी से जल्दी, उनको सोचने की कोई जरूरत नहीं है। लेकिन जो लोग लंबे समय के लिए यहां पर बैठे हैं, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए उनके पास में टाइम है, वो लोग बेफिक्र होकर बैठे रहे। ये स्टॉक लंबे समय में आपको बहुत अच्छे रिटर्न्स देता हुआ दिखाई दे जाएगा। क्राइटेरिया समझने की कोशिश करनी पड़ेगी लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स को। पहला नंबर वन ये है कि अभी फुल स्विंग में इंडियन रेलवेज नहीं आई है। दूसरा ये चीज है कि देखिए लोगों के मन में डर है, वो लोग जाना जरूर चाह रहे हैं लेकिन वो कोविड के डर की वजह से अभी तक उन्होंने खुल के यात्रा करना शुरू नहीं किया है। जब तक कोरोना पैंडेमिक चलेगा तब तक यहां पर नॉर्मलसी नहीं आएगी। और तीसरी सबसे बड़ी बात यह है कि देखिए इंडियन रेलवेज अभी तक जो आपके सामने हुआ करती थी, आने वाले टाइम में वैसी सूरत उसकी नहीं रहेगी, बिल्कुल बदल के रख दी जाएगी। जो प्राइवेटाइजेशन इंडियन रेलवेज के अंदर हो रहा है, जो डेवलपमेंट्स इंडियन रेलवेज के अंदर हो रहे हैं और स्टैंडर्ड यहां पर बढ़ता जा रहा है, उसकी वजह से यहां पर पैसा आएगा, यहां पर प्राइवेट इन्वेस्टर्स आएंगे, पैसा लगाएंगे, जिसकी वजह से ओवरऑल वैल्यूएशन जो है IRCTC की वो भी आपको बढ़ती हुई दिखाई देगी। हालांकि मैं इस वीडियो के अंदर प्राइवेटाइजेशन के ऊपर कोई डिटेल में चर्चा नहीं करूंगा क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, लेकिन लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स को यह चीज ध्यान में रखनी चाहिए कि यहां पर पोटेंशियल बहुत ज्यादा है। ये स्टॉक ऐसे ही नहीं है कि वो 2000 पे पहुंचकर वापस नीचे आकर कभी उसके ऊपर नहीं जाएगा।
शॉर्ट टर्म में मैं आपको बता देता हूं, अभी ये कंसोलिडेट हो जाएगा, एक लेवल पकड़ लेगा नीचे का ये, उसके बाद में यहाँ पर थोड़ा सा टाइम जरूर लगेगा इस स्टॉक को ऊपर जाने में, क्योंकि ओएफएस आ रहा है और ओएफएस के चलते ये स्टॉक जरूर नीचे आएगा। लेकिन अगर आप लंबे समय के लिए बने रहते हैं तो यहां पर आपको मल्टी बैगर रिटर्न्स भी मिल जाएंगे, क्योंकि इस टिकट साइज के ऊपर मत जाइएगा कि ये टिकट साइज बहुत बड़ा है, यहां पर कैसे मल्टी बैगर रिटर्न्स मिल सकते हैं, फिर भी मिलने के पूरे पूरे चांसेस हैं जो पोटेंशियल IRCTC की वर्किंग में है, जो पोटेंशियल IRCTC के बिजनेस में है, उसको देखते हुए। तो ये सारा वीडियो था देखिए मेरा IRCTC के ऊपर, जिसके अंदर हमने अभी बिग ब्रेकिंग न्यूज भी कवर करी है IRCTC के ऊपर और आने वाला व्यू भी देखा है कि क्या कुछ रह सकता है इस स्टॉक के अंदर, कि हमें पोजीशंस बनानी चाहिए या एग्जिट करनी चाहिए, वो भी मैंने यहां पर आपको क्लियर करके दिया है। तो इस वीडियो के अंदर दी गई इन्फॉर्मेशन को आप कैसे देखते हैं प्लीज मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा, और ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो प्लीज लाइक और शेयर भी जरूर कीजिएगा। मैं मिलूंगा आपसे एक नई वीडियो में नए स्टॉक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू, जय हिंद।